हेलो फ्रेंड्स, हम कक्षा ग्यारहवीं जीव विज्ञान NCERT का चौथा चैप्टर पढ़ रहे हैं, प्राणी जगत, ठीक है। और प्राणी जगत में हम पिछले पहले वीडियो में कितने फाइलम वगैरह होते हैं, है ना, किस तरह से उनका क्लासिफिकेशन हम करते हैं प्राणियों का, ये सब चीज़ें हमने पढ़ा है। और ये वाला एक चार्ट पिछले क्लास में रह गया था, यहाँ तक मैं आपको बता चुका हूँ। इस चार्ट को एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ, यही एक रह गया था वहाँ पर, ठीक है। तो एनिमेलिया जो है कोशिकी स्तर में हम अगर इसको बांटें तो प्रोटोजोआ, पैराजोआ और मेटाजोआ, ये तीन चीज़ें बताना मैं आपको भूला था। प्रोटोजोआ में एक कोशिकी जीव होते हैं, पैराजोआ में बहुकोशी जीव जरूर है लेकिन उनमें ऊतक नहीं है, और बाकी सभी जिसमें बहुकोशी ऊतक, ऊतक तंत्र सब कुछ है उनको हम कहते हैं मेटाजोआ। तो प्रोटोजोआ तो हम यहाँ पर पढ़ेंगे नहीं, हम उसको प्रोटिस्टा में पढ़ेंगे, है ना। यहाँ पर पैराजोआ जिसको हम पोरीफेरा कहते हैं, ठीक है, तो पोरीफेरा यहाँ पर हम पढ़ेंगे जरूर। अब यहाँ पर देखिए कि जिसमें ऊतक, अंग, अंग तंत्र होते हैं वो सममिति के आधार पे दो प्रकार के होते हैं, अरीय सममिति और द्विपार्श्व सममिति। जिनको कहीं से भी काट सकते हो दो बराबर भाग में, उसमें अरीय सममिति होता है जिसको रेडियल सिमेट्री कहते हैं। इसमें आपका निडेरिया, सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा, ये निडेरिया एक्चुअली सिलेंट्रेटा का ही नाम है, और टीनोफोरा, ठीक है, टीनोफोरा एक माइनर फाइलम है। और ये जो पोरीफेरा है इसमें किसी प्रकार की सममिति नहीं होती, ध्यान रखने, असमित है ये। अब जिसमें द्विपार्श्व सममित है, बाइलेटरल सिमेट्री, जिसको एक ही दिशा से हम काट सकते हैं, उसको अगर हम देखें तो उसके अंदर हम अगर गुहा देखें तो बिना गुहे का जो प्राणी है वो प्लेटीहेलमिन्थ है, ये एसिलोमेट है जिसमें कोई देह गुहा नहीं है। उसके बाद एस्कहेलमिन्थीज है जिसमें स्यूडोसिलोम था, आ, असत्य देह गुहा था, कूट देह गुहा, क्योंकि वहां पर वो मीजोडर्म से नहीं बन रहा था। और बाकी में सत्य देह गुहा थे, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Chordata. और इनमें भी मैं आपको बताया था कि एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा और मोलस्का में साइजोसिलोम है और बाकी में एंट्रोसिलोम है। ये मैं पिछले क्लास में यहाँ तक बता चुका हूँ आपको, लेकिन ये चार्ट बताना छूट गया था वहां पर किसी कारण से, चलिए कोई बात नहीं। अब प्राणियों का वर्गीकरण हमको पढ़ना था, मैंने पिछले क्लास में यहीं से छोड़ा था आपको। तो वर्गीकरण में हम बहुत सारे संघ पढ़ेंगे जिसको हम फाइलम कहते हैं। एक को फाइलम कहते हैं, एक संघ को, बहुत सारे संघ हैं तो फाइला। जैसे आपको पता है कि phylum Porifera, Coelenterata, Platyhelminthes, Aschelminthes, ऐसे पढ़ते चले जाते हैं, है ना, तो कार्डेटा तक होता है, ठीक है। तो पहला है संघ पोरीफेरा।
देखिए, पोरीफेरा जिसके सदस्यों को हम स्पंज भी कहते हैं, क्योंकि इनके शरीर में बहुत सारे पोर्स हैं, पोर्स, ठीक है। और पोर्स के मतलब होते हैं छिद्र। जैसे आप स्पंज देखते हैं, ऐसे निचोड़ने वाला स्पंज, उसमें बहुत सारे छिद्र होते हैं, उस टाइप के इनका शरीर जो है बहुत सारे छिद्रों से भरा पड़ा रहता है। उन छिद्रों को ओस्टिया कहते हैं, ओस्टिया, ठीक है, जिसमें से जल, समुद्री जल अंदर घुसता है, फिर एक बड़ा सा छिद्र होता है, उसको उससे बाहर निकल जाता है। और उसी जो जल का प्रवाह हो रहा है शरीर के अंदर बाहर, उसी से इनके सारे श्वसन, रिप्रोडक्शन, है ना, पाचन मतलब भोजन ग्रहण, ये सब हो जाता है। और ये सभी जो हैं समुद्री जीव हैं और इनका आकार छोटा-छोटा होता है, छोटे जीव हैं। भले ही आप इनका जब फोटो देखते हैं, आ, इनका ये देखिए फोटो देख रहे हैं आप, तो ऐसा लग रहा है कि बड़ा सा जीव होगा टाइप का, लेकिन वास्तव में ये छोटे-छोटे जीव होते हैं, ठीक है। और इसमें पोरीफेरा में एकमात्र जो सदस्य है वो है स्पॉन्जिला, जो स्वच्छ जल में रहता है, जो तालाब में, नदियों में, तालाबों में पाया जाएगा, है ना, वो स्पंजिला है। बाकी सभी जो स्पंज हैं, बाकी सभी जो पोरीफेरन हैं, वो समुद्र में रहते हैं, ठीक है, ऐसा है। तो इस संघ के प्राणियों को सामान्यतः स्पंज कहते हैं, ठीक है। सामान्यतः लवणी एवं असममिति होते हैं। मैंने बताया ना कि ज़्यादातर लवण जल में होते हैं, समुद्री जल में। असममिति का मतलब इनके शरीर को कि, किसी भी दिशा से काटोगे तो दो बराबर भाग में नहीं बटेगा, ठीक है। ये सब आद्य बहुकोशीय प्राणी हैं, मतलब ये हैं तो मल्टी सेलुलर, हैं तो बहुकोशी, लेकिन इनकी कोशिकाएं आपस में मिलके ऊतक नहीं बनाते हैं। मतलब पहली बार ये बहुकोशी कोई प्राणी बना, जैसे प्रोटोजोआ एक कोशी थे, प्रोटिस्टा प्रोटोजोआ एक कोशी थे, वो मिलके बहुकोशी जरूर बनाए, लेकिन बहुकोशी बनने के बाद इनमें ऊतक नहीं बन पाया, इसलिए इसको आद्य, आद्य मतलब पुराने, बहुकोशी सबसे पुराने बहुकोशी प्राणी है, सबसे पहले बने थे। जिनका शरीर संगठन कोशीय स्तर का है। कोशिकीय स्तर का मतलब इसमें कोशिकाएं तो हैं एक से ज्यादा, लेकिन ऊतक नहीं है। स्पंजों में जल परिवहन तथा नाल तंत्र पाया जाता है, जिसको कैनाल सिस्टम कहते हैं। तो अभी मैंने कुछ देर पहले बताया था कि ओस्टिया के द्वारा शरीर के अंदर पानी घुसता है, एक कैविटी रहती है, उसको स्पंजोसील कहते हैं, स्पंजोसील या पैरागैस्ट्रिक कैविटी। उस कैविटी में आता है पानी, फिर एक बड़े छिद्र के द्वारा निकल जाता है। जैसे मान लो बहुत सारे खिड़कियां हैं, वहां से पानी आ रही है और दरवाजे से निकल जा रही है, ऐसा। तो जो बड़ा छिद्र है उसको ऑस्कुलम कहते हैं और जो छोटे-छोटे छिद्र होते हैं उसको ओस्टिया कहते हैं। तो एक्चुअली जो पानी घुसने का रास्ता होता है ओस्टिया, वो ऐसे खुला हुआ छिद्र नहीं रहता, वो ऐसे करके ऐसे घुमावदार, कई प्रकार से घुमावदार रास्ता होता है। तो जो घुमावदार रास्ता बनता है उसको हम कैनाल सिस्टम कहते हैं। तो इसमें सिंपल से लेके बहुत जटिल प्रकार के कैनाल सिस्टम होते हैं, जिसमें एस्कॉन टाइप का, साइकॉन टाइप का, ल्यूकॉन टाइप का और रेगॉन टाइप का, ये चार प्रकार के कैनाल सिस्टम होते हैं, एस्कॉन, साइकॉन, ल्यूकॉन और रेगॉन टाइप का। तो ये जैसा मैंने नाम लिया सीक्वेंस में, उसी सीक्वेंस में ये सरल से जटिल होते जाते हैं।
और ज़्यादा घुमावदार होते जाते हैं। क्यों ऐसा करते हैं? ताकि जो जल प्रवेश कर रहा है उसमें से जो काम हमको लेना है, जैसे श्वसन का कार्य लेना है, है ना, भोजन पकड़ने का काम लेना है, उत्सर्जन का काम लेना है, है ना, स्पर्म को जल में छोड़ देना है या जल में आए हुए स्पर्म को ग्रहण करना है, मतलब रिप्रोडक्शन, है ना, तो ये सारे कार्य करने के लिए उनको ज़्यादा समय मिल पाता है क्योंकि वो घुमावदार रास्ते से गुजरते हैं जल, ठीक है। जल सूक्ष्म रंध्र ऑस्टिया द्वारा शरीर की केंद्रीय स्पंज गुहा, जिसको स्पंजोसील कहते हैं, मैं नाम बताया, में प्रवेश करता है तथा बड़े रंध्र ऑस्कुलम द्वारा शरीर से बाहर निकलता है। जल परिवहन का यह रास्ता भोजन जमा करने, श्वसन तथा अपशिष्ट पदार्थों को उत्सर्जित करने में सहायक होता है। सारे जो वाइटल फंक्शन हैं वो इसी जल की प्रवाह के द्वारा निपटाए जाते हैं, ठीक है। कोएनोसाइट्स या कॉलर कोशिकाएं स्पंज गुहा तथा नाल तंत्र को स्तरित करती हैं। देखिए जैसे कि मान लो ये स्पंज का शरीर है, ठीक है, और इसकी देह जो आ, मतलब जो शरीर का जो आवरण है वो ये है, ठीक है, मतलब बॉडी वॉल है ये, ठीक है। तो बॉडी वॉल में बाहर की तरफ जो कोशिकाएं हैं इसको पिनेकोसाइट्स कहते हैं, बाहर की तरफ जो कोशिकाएं हैं, और अंदर की तरफ जो कोशिकाएं हैं इनको अपन कोएनोसाइट्स कहते हैं। तो ये कोएनोसाइट्स ना कुछ इस तरह की कोशिकाएं होती हैं इस तरह से, और इसमें ऐसे फ्लेजेला निकला रहता है कोइनोसाइट्स। इसको कॉलर सेल भी कहते हैं। <clears throat> और ये क्या करते हैं, जल में आए हुए भोज्य पदार्थों को ग्रहण करने का भी काम करते हैं और उनका आंशिक पाचन भी करते हैं। तो कोइनोसाइट होना इसके अंदर की विशेषता है, बॉडी वॉल जो शरीर की स्तर है उसके अंदर की स्तर है कोइनोसाइट, ठीक है। इसको कोइनोडर्म कहते हैं, उस पूरे स्तर को कोइनोडर्म कहते हैं और उसकी जो कोशिकाएं हैं उनको कोइनोसाइट्स कहते हैं, ठीक है। कोशिकाओं में पाचन होता है, अंतराकोशिकी पाचन। देखिए ये मैंने बताया ना कि जो कोइनोसाइट्स हैं ये भोजन को ग्रहण कर लेते हैं और उसका आंशिक पाचन करते हैं। फिर आंशिक पाचन करने के बाद ये अंदर दे देते हैं उसको बीच वाले स्तर में, जिसको अपन मीजेनकाइम कहते हैं, वहां पर इसको ये दे देते हैं, ठीक है, ठीक है। कंकाल शरीर को आधार आधार प्रदान करता है जो कंटिकाओं तथा स्पॉन्जिन तंतुओं का बना होता है। देखिए जो पोरीफेरन प्राणी हैं इनमें एक तो अंतः कंकाल नहीं पाया जाता, जैसे हम लोगों में अंतः कंकाल होते हैं ना, अस्थियां हैं, कार्टिलेज हैं, यानी कि उपास्थियां हैं, अस्थियां उपास्थियां अंतः कंकाल हैं। हमारे में बाह्य कंकाल भी है, जैसे नाखून है, बाल है, दांत है, सींग है, खुर है दूसरे जानवरों में, वो बाह्य कंकाल है। तो दोनों कंकाल हमारे पास है, लेकिन इनके पास सिर्फ बाह्य कंकाल है।
और बाह्य कंकालना कंटिकाओं का बना होता है, स्पाइंस का। और कंटिकाएं किस चीज की बनी होती हैं? कुछ में ये कंटिकाएं कैल्शियम कार्बोनेट का, कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती हैं, उनको अपन कैल्को, आ, मतलब कैल्शियम, आ, आ, कैल्कोब्लास्ट कोशिकाओं के द्वारा बनाई जाती हैं और कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती हैं कंटिकाएं, ठीक है। कुछ में ये सिलिका की बनी होती हैं, S I O two silica की, और सिलिकोब्लास्ट कोशिकाओं के द्वारा बनाई जाती हैं। और कुछ में ये स्पॉन्जिन फाइबर्स की बनी होती हैं। तो कंटिकाएं और स्पॉन्जिन फाइबर, और कंटिकाएं दो प्रकार की हैं, कैल्शियम कार्बोनेट की और, अ, सिलिका की, ठीक है। तो ये इनके कंटिकाएं होती हैं। स्पंज प्राणियों में नर तथा मादा पृथक नहीं होते हैं, ठीक है। एक्चुअली एक ही में नर और मादा के आ, मतलब स्पर्म और ओवम, अंडाणु शुक्राणु दोनों एक ही में बनते हैं, लेकिन ये क्रॉस फर्टिलाइजेशन करते हैं, परनिषेचन करते हैं। परनिषेचन का क्या मतलब हुआ? एक का शुक्राणु छूट जाता है पानी में और पानी में घूमते रहता है और वो दूसरे के अंदर जाकर के निषेचित करता है, ऐसा करता है, ठीक है। तो हर एक का निषेचन ये अंतः निषेचन टाइप का ही होता है, लेकिन शुक्राणु पानी में निकल के वहां से फिर वो वही कैनाल सिस्टम से अंदर जाके निषेचन करता है, लेकिन दूसरे में करता है, ठीक है। वे उभय लिंगाश्रयी होते हैं, मतलब ये मोनोशियस होते हैं, इनके पास दोनों सेक्सेस हैं। देखिए ध्यान रखिए, मोनोशियस की हिंदी होती है एक लिंगाश्रयी, मतलब जो एक लिंग पर ही निर्भर करता है, जिसके पास दोनों चीजें हैं। हालांकि इसमें हिंदी में गलत लिख दिया है मुझे लग रहा है। इसका इंग्लिश होता है मोनोशियस। मोनोशियस का मतलब होता है डिपेंड अपान वन। क्यों डिपेंड अपान वन? क्योंकि उसके पास दोनों सेक्सेस हैं, मतलब जो उभय लिंगी, हाँ यहां पर अगर हम इसको उभय लिंगी लिख देते तो सही होता। ये लिंगाश्रयी अगर लिख रहे हैं तो हम इसमें लिखेंगे एक लिंगाश्रयी, ठीक है। ये जो है देखिए NCERT में करीब 100 के आसपास गलतियां हैं जो हमने छांटे हैं, तो आप चिंता ना करें, जहां पर गलतियां हैं हम सुधार रहे हैं। पिछले क्लास में भी आपने देखा था कि कोशिका लिख दिया था केशिका को, ठीक है, तो कोई बात नहीं है। तो मोनोशियस का मतलब होता है एक लिंगाश्रयी, जो एक पे ही आश्रित है और दोनों सेक्सेस उसके पास हैं, मतलब वो उभय लिंगी है और एक लिंगाश्रयी है, ठीक है। अंडे और शुक्राणु दोनों एक ही के द्वारा बनाए जाते हैं। उनमें अलैंगिक जनन विखंडन द्वारा तथा लैंगिक जनन युग्मकों द्वारा होता है, क्योंकि जो स्पंज है उनमें लैंगिक अलैंगिक दोनों जनन होता है, तो इनका जो बॉडी है वो कई टुकड़ों में टूट जाता है, जिससे अलैंगिक जनन हो जाता है और वो नए स्पंज बन जाते हैं। और लैंगिक जनन में तो हमेशा निषेचन होता है अंडाणु शुक्राणु का, ध्यान रखेंगे आप।
निषेचन आंतरिक होता है, जैसा मैंने बताया कि शुक्राणु को जल में छोड़ देते हैं और ये दूसरे के शरीर में जा करके कैसे जाते हैं, तो जो पानी अंदर जा रहा है ना उसी के द्वारा शुक्राणु अंदर जाते हैं, दूसरे के शुक्राणु। परिवर्धन अप्रत्यक्ष होता है। देखिए अप्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष परिवर्धन क्या होता है। परिवर्धन का मतलब है जाइगोट से एम्ब्रियो और फिर एडल्ट का निर्माण करना, वो पर परिवर्धन या डेवलपमेंट होता है एम्ब्रियो का। प्रत्यक्ष में क्या होता है, जैसे हम लोग हैं डायरेक्ट, डायरेक्ट में क्या होता है कि सीधा बच्चा बनता है और आ जाता है, है ना। लेकिन अप्रत्यक्ष या इनडायरेक्ट में क्या होता है कि पहले एक लार्वा बनता है फिर वो बच्चा बनता है, ऐसा होता है, ठीक है। तो इन लोगों में भी अप्रत्यक्ष इनडायरेक्ट है, मतलब इसमें लार्वा रहता है। देखिए इसमें लार्वा अवस्था पाई जाती है। उदाहरणतः देखिए इसमें कौन कौन से अब एनिमल हैं, तो एक साइकान है जिसको अपन साइफा कहते हैं, यही मेन स्पंज कहलाता है। स्पंजिला है जो स्वच्छ जल में पाया जाता है, अभी बताया था मैं आपको। और यूस्पॉन्जिया है जिसको बाथ स्पंज कहा जाता है, ऐसे नहाते समय घिसने के लिए हम इसको, ये देखिए ये स्पंज है, ये स्पॉन्जिया, स्पॉन्जिया है और ये स्पॉन्जिला है। तो इसी को नहाते समय शरीर घिसने के लिए, एड़ी घिसने के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। और ये भी है, ये साइकॉन है, ये भी खुरदुरा ही रहता है लेकिन ये छोटा सा साइज रहता है, ये मिलकर के बड़ा साइज का हो जाता है तो हमारे लिए काम आ जाता है ये, ठीक है, ऐसा है। तो इस तरह से पोरीफेरा हमारा कंप्लीट हो जाता है। अब दूसरा संघ है सिलेंट्रेटा, जिसको निडेरिया भी कहा जाता है, ठीक है, निडेरिया। देखिए निडेरिया क्यों कहा जाता है, क्योंकि इनके शरीर में एक शरीर का जो आवरण होता है, मतलब बाहर का जो शरीर की भित्ति होती है, देह भित्ति, उसमें एक विशेष प्रकार की कोशिका पाई जाती है। ये कोशिका यहाँ पर दिख रही, देखिए इस कोशिका का नाम है नीडोब्लास्ट। और नीडोब्लास्ट क्या होता है, ये दंश कोशिका होती है, दंश कोशिका, स्टिंगिंग सेल्स। और दंश का मतलब क्या होता है, अपने शिकार या शत्रु को ये दंश मार देता है, ऐसे डंक मार देता है और वो बेहोश हो जाता है। तो विशेषकर ये अपने फूड को ही, अपने प्रे को ये, अ, दंश मार करके खा लेता है, ऐसा है, ठीक है। और सिलेंट्रेटा में एक और विशेष बात होती है, इनके जीवन चक्र में ना दो अवस्थाएं पाई जाती हैं। एक पाई जाती है पॉलिप अवस्था और एक पाई जाती है मेडुला, मे, मेडुसा अवस्था। पॉलिप और मेडुसा, ये दो अवस्थाएं इसके जीवन चक्र में होती हैं। जो पॉलिप अवस्था है वो अलैंगिक अवस्था है, मतलब ये अलैंगिक प्रजनन करता है।
और अलैंगिक प्रजनन करके ये मेडुसा को उत्पन्न करता है। और मेडुसा लैंगिक प्रजनन करता है, अंडाणु शुक्राणु द्वारा प्रजनन करता है और निषेचन के द्वारा फिर से पॉलिप को पैदा करता है। तो पॉलिप अलैंगिक है, मेडुसा लैंगिक है। दूसरी बात यह भी है कि ज़्यादातर में जो पॉलिप अवस्था होती है वही इसकी फीडिंग अवस्था होती है, वही उसके खाना खाती है, मतलब भोजन ग्रहण करने वाली अवस्था। <clears throat> जो मेडुसा अवस्था है वो भोजन ग्रहण नहीं करता है, ऐसी अवस्था है, ठीक है। और इनमें कुछ विशेष बात होती है, इन लोगों के शरीर में जुइड्स पाए जाते हैं, जुइड्स। अब ये जुइड्स क्या है? जुइड्स स्पेशल संरचनाएं हैं और अलग-अलग काम करने के लिए अलग-अलग जुइड्स होती हैं। जैसे एक होता है गैस्ट्रोजुइड। गैस्ट्रोजुइड क्या करता है? भोजन ग्रहण करने में इनकी मदद करता है। वैसे ही एक डेक्टाइलोजुइड होता है जो इनके सुरक्षा में, आक्रमण करने में और सुरक्षा करने में, यानी ऑफेंस डिफेंस में इनकी सहायता करता है, डेक्टाइलोजुइड। और एक होता है गोनोजुइड जो इनमें प्रजनन कराने में मदद करता है। तो गैस्ट्रोजुइड भोजन ग्रहण करने में, डेक्टाइलोजुइड ऑफेंस डिफेंस में, और गोनोजुइड ये, अ, प्रजनन करने में मदद करते हैं। और इस, अ, संघ का जो प्रमुख एग्जाम्पल है वो है आपका हाइड्रा, ठीक है। और एक और है ओबेलिया। ये दो बहुत इंपॉर्टेंट एनिमल्स हैं, और भी कई एनिमल्स हैं जिनके बारे में हम बात करेंगे अभी। सिलेंट्रेटा, इनका नाम सिलेंट्रेटा क्यों रखा गया है? क्योंकि इनके शरीर के अंदर जो एक गुहा होती है, हालांकि वो देह गुहा नहीं मानी जाती, लेकिन एक गुहा होती है शरीर के अंदर। तो जो एक गुहा होती है वो गुहा कहलाती है सिलेंट्रॉन, ठीक है। और उसी गुहा के नाम पे, सिलेंट्रॉन के नाम पे इनका नाम सिलेंट्रेटा रखा गया है, और निडेरिया नाम रखा गया है नीडोब्लास्ट के आधार पर, ठीक है। ये जलीय, अधिकांशतः समुद्री, स्थावर अथवा मुक्त तैरने वाले सममिति प्राणी हैं, ठीक है। या तो एक जगह स्थिर रहेंगे या तैरते रहेंगे। और इनमें कुछ में अरिसममिति, ज्यादातर में अरिसममिति है, और कुछ में बाइलेटरल सिमेट्री भी है, मतलब द्विपार्श्व सममिति। निडेरिया नाम इनकी दंश कोशिका नीडोब्लास्ट या निमेटोब्लास्ट से बना है। यह कोशिकाएं स्पर्शकों तथा शरीर में अन्य स्थानों पर पाई जाती हैं, ठीक है। दंश कोरक यानी नीडोब्लास्ट कोशिका, नीडोब्लास्ट का हिंदी नाम है दंश कोरक कोशिका, स्थिरक, रक्षा तथा शिकार करने में सहायक होते हैं।
ठीक है, शिकार को पकड़ पकड़ने में और अपनी सुरक्षा करने में भी ये मदद करते हैं। उसके बाद देखिए, इनके निडेरिया में ऊतक स्तर का संगठन होता है और ये द्विकोरकी होते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पर ये एक्चुअली दी द्विकोरकी होना चाहिए, द्विकोशिकी लिख दिया है। एक्चुअली द्विकोरकी, द्विकोरक मैंने पिछले क्लास में आपको बताया था, डिप्लोब्लास्टिक और ट्रिप्लोब्लास्टिक, ये चीजें मैंने आपको बताया था, द्विकोरक और त्रिकोरक, जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर केवल एक्टोडर्म और केवल एंडोडर्म है तो ये द्विकोरक कहलाते हैं, और जिसमें मीजोडर्म भी है तो त्रिकोरक कहलाते हैं। तो एकमात्र सिलेंट्रेटा है जो द्विकोरक है जिसमें मीजोडर्म नहीं है, और उसके जगह में यहाँ पर एक जेली जैसा पदार्थ भरा होता है जिसको अपन मीजोग्लिया कहते हैं। और बाकी इसके ऊपर जैसे ही अपन प्लेटी हेलमिंथ उसके ऊपर के संघों में जाते हैं तो वो त्रिकोरक हो जाते हैं, वहां पर मीजोडर्म विकसित हो जाता है। ठीक है, इन प्राणियों में केंद्रीय जठर संवहनी गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी पाई जाती है जो अधोमुख हाइपोस्टोम पर स्थित मुख द्वारा खुलती है। देखिए, इनके शरीर में एक गुहा पाई जाती है जिसको अपन कहते हैं सिलेंट्रॉन, ठीक है, या गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी। ये अधोमुख हाइपोस्टोम पर स्थित मुख द्वारा खुलते हैं। एक्चुअली इनका शरीर हम देखें तो अगर हम उल्टा करके देखें, जनरली ये ऐसे उल्टे लगे होते हैं, है ना, तो उल्टे लगे होते हैं तो इनका ये जो भोजन पकड़ने वाला है ये नीचे की तरफ रहता है, इसीलिए अधोमुख लिख रहा है। ठीक है, यहाँ पर ये ऑरेलिया का फोटो है, ठीक है, जो मेडुसा अवस्था में जनरली रहता है। दूसरा वाला यहाँ पर देखिए, ये इसका टीएस है ना, ध्यान रखेंगे। और एडेम्शिया है जो पॉलीप अवस्था में रहता है। तो दो फोटो यहाँ पर दिया गया है, ऑरेलिया और एडेम्शिया का। इनमें अंतःकोशिकी एवं अंतराकोशिकी दोनों प्रकार का आ, होता है। क्या होता है? डाइजेशन, है ना, मतलब डाइजेशन कुछ कोशिका के अंदर और कुछ कोशिका के बाहर होता है। इसके कुछ सदस्यों जैसे प्रवाल या कोरल में कैल्शियम कार्बोनेट से बना कंकाल पाया जाता है। देखिए, जो कोरल है वो सिलेंट्रेटा के मेंबर है, उनमें कैल्शियम कार्बोनेट का कवर है, और जब ये मर जाते हैं तो यही कैल्शियम कार्बोनेट इकट्ठा होने लगते हैं और इकट्ठा होकर बड़े-बड़े पहाड़ जैसे बन गए हैं समुद्र में, उनको कोरल रीफ कहते हैं। हालांकि कई प्रकार के जंतुओं से बने हैं, केवल सिलेंट्रेटा से नहीं बने हैं, और भी कई जंतु हैं। तो जो कोरल रीफ है बड़े-बड़े पहाड़ जैसे बन गए हैं समुद्रों के अंदर लाखों करोड़ों सालों में, और उनके अंदर घर बना बना करके बहुत सारे जीव जंतु रहते हैं। तो उनकी बायोडाइवर्सिटी बहुत रिच होती है, बहुत अच्छी बायोडाइवर्सिटी। बायोडाइवर्सिटी का मतलब तरह तरह के जीव जंतु वहां पर रहते हैं, है ना, तो बायोडाइवर्सिटी रिच होती है।
इनका शरीर दो आकारों पॉलिप तथा मेडुसा से बनता है, है ना। तो पॉलिप के बारे में बताया था मैं कि ये अलैंगिक अवस्था है, भोजन भी ग्रहण करता है और उसके द्वारा मेडुसा बनता है। फिर मेडुसा लैंगिक जनन के द्वारा पॉलिप बनाता है। पॉलिप स्थावर तथा बेलनाकार होता है, मतलब एक जगह टिका रहता है ये बेलनाकार, जैसे हाइड्रा है। मेडुसा छत्र के आकार का होता है तथा मुक्त प्लावी होता है, जैसे ऑरेलिया। देखिए मैं आपको बता दूं, इसके हर एक जीव के जीवन चक्र में पॉलिप और मेडुसा दोनों अवस्था आती हैं, लेकिन कुछ जीवों में पॉलिप अवस्था ज़्यादा विकसित रहता है और आपको मुख्य वही अवस्था देखने को मिलेगा। कुछ में मेडुसा अवस्था ज़्यादा विकसित रहता है तो मुख्यतः वही अवस्था आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। जैसे आपने प्लांट में पढ़ा था कि स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट दोनों अवस्थाएं हैं, लेकिन कुछ में पॉलिप, सॉरी स्पोरोफाइट अवस्था ज़्यादा विकसित था, कुछ में गैमेटोफाइट अवस्था अधिक विकसित था। वैसे इसमें भी है पॉलिप और मेडुसा के लिए। तो जो ऑरेलिया या जेलीफिश है ये मेडुसा अवस्था में ज़्यादा दिखता है, जबकि हाइड्रा जो है पॉलिप अवस्था में ज़्यादा दिखता है। वे निडेरिया जिनमें दोनों पॉलिप तथा मेडुसा दोनों रूप में पाए जाते हैं, उन्हें पीढ़ी एकांतर या मेटाजेनेसिस कहा जाता है, जैसे ओबेलिया में। ओबेलिया इसमें एक ऐसा प्राणी है जिसमें पॉलिप और दोनों मेडुसा, पॉलिप और मेडुसा दोनों अवस्थाएं आपको बहुत क्लियर कट दिखेंगी। इसको हम मेटाजेनेसिस कहते हैं, पीढ़ी एकांतरण, ठीक है, मेटाजेनेसिस। पॉलिप अलैंगिक जनन के द्वारा मेडुसा उत्पन्न करता है और मेडुसा लैंगिक जनन के द्वारा पॉलिप उत्पन्न करता है। इसको तो मैंने शुरू से आपको बताया अभी, है ना। अब एग्जाम्पल देखिए, इसमें फाइसेलिया, फाइसेलिया क्या है? पुर्तगाली लड़ाकू कहा जाता है इनको, फाइसेलिया। एक्चुअली देखिए, पुर्तगाल एक देश है, वहाँ के लोग भी भारत में आके कुछ दिनों तक राज किए थे, लेकिन अंग्रेजों ने फिर उनको भगा दिया था। ये जो गोवा है ना, गोवा उन्हीं के शासन के अंतर्गत था गोवा। तो जो पुर्तगाल के लड़ाकू होते थे, सैनिक होते थे, वो लोग एक कैप लगाते थे, एक टोपी लगाते थे। वो टोपी ऐसे लंबा सा होता था और ऐसे लगाते थे, ऐसे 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 खड़े नहीं लगाते थे, ऐसे लगाते थे, ठीक है। तो ये जो फाइसेलिया का आकार है ना, उन्हीं के टोपी जैसा होता है, कैप जैसा, पुर्तगाली लड़ाकू के। तो उसी कारण से उनको पुर्तगाली लड़ाकू बोल दिए। बताओ ऐसा कोई होता है क्या? देखिए बोल देते हैं, है ना। एडेम्सिया को सी एनिमोन यानी समुद्री एनिमोन कहा जाता है। ये सब नाम आप ध्यान रखेंगे, इन्हीं से क्वेश्चन आना है, ठीक है। पेनेटुला, इसको समुद्री पिक्ष यानी कि सी फेदर, पिच या फेदर किसको कहते हैं पता है ना आपको? वो जो पक्षियों का उड़ता रहता है ना ऐसे फड़फड़ाने से, या जो मयूर पंख आप रखे हो अपने आ, पुस्तक में, वही तो है पिच या फेदर, तो उसके जैसा दिखता है पेनेटुला। और गार्गोनिया है समुद्री व्यंजन, ठीक है। और तक्ष तथा मेंडरिना, ये मेंडरिना जो है ब्रेन कोरल कहा जाता है इसको। तो ये नाम थोड़ा ध्यान रखेंगे, किसको किसको क्या क्या नाम कहा जाता है, इन्हीं नामों से इनके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, अब है संघ टीनोफोरा, टीनोफोर लिख दिया है, एक्चुअली ये टीनोफोरा होना चाहिए, ठीक है, सही नाम टीनोफोरा है, ठीक है, ऐसा स्पेलिंग रहता है इसका, टीनोफोरा, ऐसा सी टी ई ऐसा नाम रहता है, ठीक है। इनको समुद्री अखरोट, सी वॉलनट कहा जाता है। क्यों वॉलनट कहा जाता है? क्योंकि अखरोट जैसे ये दिखते हैं, वॉलनट जैसे, या कंकाल जेली, कॉम्ब जेली कहा जाता है, ठीक है। ये कंघे जैसा थोड़ा थोड़ा दिखते हैं और कंकाल जेली कहलाते हैं। ये समुद्र में रहते हैं। देखिए ध्यान रखेंगे, टीनोफोरा एक माइनर फाइला है, मतलब इसमें बहुत कम जीव जंतु मिलेंगे आपको, बहुत कम जंतु मिलेंगे। बाकी जो आप पढ़ते हो वो सब मेजर फाइला है, मतलब बड़े फाइला में उसमें हजारों की संख्या में जीव जंतु मिलते हैं, लेकिन इनमें बहुत कम जीव जंतु मिलेंगे। तो ये सभी समुद्री जीव हैं। इनमें अरीय सममिति है, देखिए रेडियल सिमेट्री है, कहीं से भी काट सकते हो। द्विकोरिक जीव है ये भी, इनमें भी सिर्फ एंडोडर्म, मिजोडर्म, एंडोडर्म और एक्टोडर्म है, मिजोडर्म नहीं है। लेकिन इनमें ऊतक श्रेणी का संगठन होता है, वही वहां पर भी था, सिलेंट्रेटा में लिखा नहीं है यहाँ पर, मैं आपको बता रहा हूं कि सिलेंट्रेटा में भी ऊतक संगठन बन चुका है, ऊतक बन चुका है सिलेंट्रेटा में और टीनोफोरा में भी। शरीर में आठ बाह्य पक्ष्माभी कंकत पट्टिका होती हैं जो चलने में सहायता करती हैं। अब ये क्या लिखा है समझिए, ये एक्चुअली शरीर में ना आठ छोटे छोटे प्लेट्स लगे होते हैं, ऐसे चिपके होते हैं प्लेट्स। जैसे फोटो बना है क्या, ये देखिए, ये ना इस तरह के प्लेट्स हैं, इस तरह के प्लेट्स शरीर के बाहर, ठीक है। और ये प्लेट्स में ना किनारे किनारे ऐसे सीलिया लगे होते हैं, ऐसे सीलिया, जिससे ये इनको चलने में सहायता मिलती है, ठीक है। पाचन अंतःकोशिकी तथा अंतराकोशिकी दोनों प्रकार का होता है। कुछ कोशिका के अंदर कर लेते हैं पाचन, फिर निकाल के कोशिका के बाहर पाचन करते हैं। जीव संदीप्ति मतलब क्या है, बायोलुमिसेंस मतलब चमकना, रात में चमकते हैं ये, प्राणी के द्वारा प्रकाश उत्सर्जन करना, ठीक है। टीनोफोर की कुछ प्रमुख विशेषता है, ये सारी विशेषताएं टीनोफोरा की है, बहुत बढ़िया। नर एवं मादा एक में होते हैं, जनन केवल लैंगिक होता है, अलैंगिक जनन नहीं होता है। निषेचन बाह्य होता है, अप्रत्यक्ष परिवर्धन मतलब लार्वा के द्वारा होता है। आ, लार्वा अवस्था नहीं होता तो फिर प्रत्यक्ष परिवर्धन है, ये गलत लिख दिया है, ठीक है ठीक है। अप्रत्यक्ष नहीं, प्रत्यक्ष परिवर्धन है, इसमें लार्वा अवस्था नहीं होती है, कोई लार्वा नहीं है इसमें, तो ये प्रत्यक्ष है। मैंने कहा ना सौ से ज्यादा गलतियां हैं NCERT में, तो ये अप्रत्यक्ष नहीं, ये प्रत्यक्ष। अप्रत्यक्ष का मतलब जिसमें लार्वा होता है, इनडायरेक्ट, है ना। उदाहरण है इसमें प्लूरोब्रैंकिया या टीनोप्लाना, ठीक है। तो यहां पर प्लूरोब्रैंकिया का एग्जाम्पल है, टीनोप्लाना यही है। और एक बात बताएं, इसको ना सी गूसबेरी कहा जाता है, सी गूसबेरी, यहां पर लिखा नहीं है, मैं आपको बता रहा हूं। देखिए गूसबेरी का मतलब होता है आंवला, आंवला जो खाते हैं ना, इतना बड़ा बड़ा आंवला, वो आंवला, देखिए ध्यान से, आंवला जैसा दिख रहा है कि नहीं, है ना। तो इसको समुद्री आंवला के नाम से जाना जाता है, सी गूसबेरी के नाम से, ठीक है। ये इसका एग्जाम्पल है। अब है संघ प्लेटी हेलमिंथ, चपटे कृमि। ध्यान रखेंगे, अगर हम कृमि की बात करते हैं तो लोग कृमि का मतलब शरीर के अंदर कोई ऐसा कीड़ा पाया जाता है उसको कृमि बोल देते हैं, लेकिन एक्चुअली जो सत्य कृमि है, जो ट्रू वर्म है, वो इसके बाद का जो फाइलम है जिसको अपन एस्क हेलमिन्थीज या निमेटोडा कहते हैं, उसके जो जीव हैं, उसके जो जंतु हैं, वो असल में सत्य कृमि है, जिसमें आपका एस्केरिस और ये सब वुचेरेरिया आते हैं, ये एलिफेंटियासिस वाले, हाथी पांव बीमारी वाले। लेकिन इससे पहले आप ये देखिए प्लेटी हेलमिंथ, इसको भी हेलमिंथ कह देते हैं क्योंकि इसके भी कुछ हमारे शरीर के अंदर पाए जाते हैं, इसलिए हेलमिंथ कह देता है। जैसे कि आपका, अ, टीनिया सोलियम, फीता कृमि इंटेस्टाइन में पाया जाता है, है ना। वैसी लिवर फ्लूक, वो भेड़ के गॉल ब्लेडर में पाया जाता है, पित्ताशय में पाया जाता है। अब इनकी क्या क्या विशेषता है, एक तो ये चपटे हैं, दूसरा पहली बार इसमें त्रिकोरक अवस्था देखने को मिलती है, मतलब ट्रिप्लोब्लास्टिक मीजोडर्म पहली बार देखने को मिलेगी। दूसरी ये चीज कि इनमें पहली बार ऊतक से मिलके अंग बनते हैं, क्योंकि इससे पहले सिलेंट्रेटा में ऊतक तो बन गए थे, अंग नहीं बने थे, तो पहली बार इसमें अंग बन, बनते हुए आपको दिखेंगे, ठीक है। और, और भी कई विशेषताएं हैं जिसको हम अभी हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। और इसमें एक जो बहुत महत्वपूर्ण विशेषता है वो ये है कि ये एसिलोमेट जंतु हैं, इनमें मीजोडर्म बन गया है, बावजूद इसके इसके शरीर में कोई भी देह गुहा नहीं है, ये अदेहगुही है, एसिलोमेट है, ये इसकी बहुत बड़ी विशेषता है।
ये पृष्ठ आधार रूप से चपटे होते हैं। पृष्ठ का मतलब होता है पीठ और अधर का मतलब होता है सामने, मतलब ये पृष्ठ और अधर से चपटे होते हैं, मतलब ऐसे चपटे होते हैं, ठीक है, इसलिए इनको चपटे कृमि कहा जाता है। अधिकांश प्राणी मनुष्य तथा अन्य प्राणियों में अंतः परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। इनमें से कुछ जो मुक्त जीवी के रूप में पाए जाते हैं उनमें एक प्रमुख है, वो है प्लेनेरिया, जिसको ड्यूजेशिया भी कहते हैं। ये जल में पाया जाता है और इसको कितने भी टुकड़े कर दो उतने नए जीव बन जाते हैं, उनमें रीजनरेशन पावर बहुत ज़्यादा है। हाइड्रा जो कि सिलेंट्रेटा इससे पहले वाला मेंबर था, और प्लेनेरिया जो चपटे कृमि इसका मेंबर है, ये दोनों में रीजनरेशन पावर, पुनर्जनन की क्षमता बहुत ज़्यादा होती है। चपटे कृमि द्विपार्श्व सम्मित है, केवल एक दिशा से काट सकते हो। त्रिकोरकी आ गए, पहली बार मीजोडर्म पाए जाते हैं। अप्रगुही जिसमें सिलोम नहीं है, गुहा नहीं है, ये बहुत बड़ी बड़ी विशेषताएं हैं। इनमें अंग स्तर का शरीर संगठन होता है, ये भी बड़ी विशेषता, ठीक है। परजीवी प्राणियों में अंकुश तथा चूषक पाए जाते हैं। देखिए, जो प्राणी शरीर के अंदर हैं, परजीवी हैं, उनको चिपकने के लिए ऐसे हुक मिलता है, उनके शरीर में हुक रहता है ऐसे। और चूषक जो शरीर के रस को चूसने के लिए होता है चूषक, ये चिपकने और चूसने के लिए होते हैं। कुछ चपटे कृमि खाद्य पदार्थों को परपोषी से सीधे अपने शरीर की सतह से अवशोषित करते हैं, जैसे कि टीनिया सोलियम है, एक लंबा फीता कृमि होता है, उसका शरीर हमारे डाइजेस्टेड पदार्थ को अवशोषित कर लेता है। खाना हम लोग खाते हैं, हमारा डाइजेस्टिव एंजाइम खाने को पचाता है, है ना, और पचे हुए पदार्थ को हमारा शरीर अवशोषित करता है, उससे पहले ये फीता कृमि उसको अवशोषित कर लेता है। इसलिए इनको हम फूड रोबर्स के कैटेगरी में रखते हैं। डाकू, खाद्य डाकू, डाकू डकैती करता है, ठीक है। इनकी एक और बड़ी विशेषता जिसके बारे में बात करना है वो है ज्वाला कोशिका। ज्वाला कोशिका क्या होती है? ये एक प्रकार से उत्सर्जी कोशिका होती है जो शरीर से उत्सर्जी पदार्थों को निकाल के बाहर फेंकती है, ठीक है। ये ज्वाला कोशिका इसमें नहीं दिया है, मैं बता देता हूं आपको। ज्वाला कोशिका क्या होती है? कोशिका होती है, ये इस टाइप से बनी हुई एक कोशिका होती है, ठीक है। और इसमें ऐसे बहुत सारे ऐसे सीलिया लटके होते हैं, तो ये सीलिया ऐसे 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 लहराते रहते हैं, जैसे ज्वाला जो है दीपक की ज्वाला ऐसे ऐसे लहराती है, वैसे सीलिया लहराते रहती है। उसके कारण से हम इसको ज्वाला कोशिका बोल देते हैं। इसमें कोई ज्वाला नहीं जलती है, कोई दीपक नहीं जलती है, लेकिन उसके लिए हम इसको ज्वाला कोशिका कह देते हैं और ये उत्सर्जन का कार्य करती है। एक चीज़ और समझ लीजिए, किसी भी प्राणी के शरीर में जो उत्सर्जन का कार्य करती है वो परासरण नियंत्रण या ऑस्मो रेगुलेशन का भी काम करती है। अब ये क्या चीज़ है? तो शरीर में या कोशिका में जल की मात्रा को नियमित करने की जो प्रक्रिया है, न तो ज़्यादा होने देती है न कम होने देती है, उसे परासरण नियंत्रण कहते हैं। हमारे शरीर में ये दोनों काम किडनी करता है।
शरीर की सफाई करता है, यूरिया वगैरह को निकालने के लिए काम करता है यूरिया यूरिन के रूप में। और दूसरा, शरीर में अगर ज़्यादा पानी हो जाता है तो उसको भी शरीर से बाहर यूरिन के द्वारा निकालने का काम करता है। तो ये दोनों काम जो हैं उत्सर्जन और परासरण नियंत्रण का इनके शरीर में ज्वाला कोशिकाएं करते हैं। इनके बाद के जो फाइलम हैं उनमें हम देखेंगे कि ये कार्य जो है नेफ्रीडिया, प्रोटोनेफ्रीडिया है ना, और आगे चल के और बहुत सारे मेलपीगियन ट्यूब्यूल, किडनी, ये सब करते हैं। लेकिन यहाँ पर ज्वाला कोशिकाएं हैं प्लेटी हेलमिंथ में, इसको जरा विशेष ध्यान रखेंगे, ठीक है। नर और मादा अलग-अलग नहीं होते हैं, निषेचन आंतरिक होता है तथा परिवर्धन में बहुत सी लार्वा अवस्थाएं पाई जाती हैं। इनके परिवर्धन में देखिए, जैसे कि आ, ये है फैशियोला हिपेटिका, जिसको लिवर फ्लूक कहा जाता है, इसको पर्ण कृमि भी कहा जाता है क्योंकि पत्ती जैसे दिखते हैं। ये देखिए, ये पत्ती जैसे दिख रहे हैं। तो इसके जीवन चक्र में अगर आप लार्वा गिनोगे तो एक तो होता है मिरासीडियम लार्वा, उसके बाद होता है sporocyst larva, redia larva, cercaria larva, metacercaria larva. ये देखिए पांच लार्वे हैं, है ना। तो इतने सारे लार्वा अवस्था इनके जीवन चक्र में होता है और ये भेड़ के पित्ताशय में रहता है। और ये जो है टीनिया सोलियम है, ये मनुष्य की आंत में रहता है, छोटी आंत में। और कैसे पहुंचता है? तो जो मनुष्य सुअर का मांस खाते हैं उनके द्वारा पहुंचता है। सुअर का जो मांस होता है, पार्क, एक्चुअली क्या होता है कि ये इंटेस्टाइन में जिसके रहता है ना, तो इसके अंडे वगैरह मल पदार्थ से निकलते हैं और मल पदार्थ को सुअर खाता है, तो सुअर के शरीर में उसके लार्वा फैल जाते हैं, फिर उसको खाने वाले को उसके पेट में ये चला जाता है। और ये जो है भेड़ के शरीर में पाया जाता है, उसके गॉल ब्लेडर में, उसके मल पदार्थ के द्वारा इसके अंडे आते हैं, फिर लार्वा वगैरह बनते हैं, फिर उसके शरीर में चले जाते हैं, क्योंकि वो वहीं पर जाके खाता है पानी के जो पेड़ पौधे हैं। हालांकि इसमें भी एक इंटरमीडिएट होस्ट है, जैसे इसमें सुअर इंटरमीडिएट होस्ट है, वैसे इसमें घोंघा, घोंघा में प्लेनॉर्बिस, बुलिनस, ये सब घोंघे हैं जो इनका इंटरमीडिएट होस्ट है। देखिए इंटरमीडिएट होस्ट क्या होता है, वे परजीवी जो मनुष्य या मनुष्य के अलावा किसी एक और जंतु के द्वारा अपना जीवन चक्र पूरा करते हैं। जैसे आपने मलेरिया का नाम सुना है, तो मलेरिया मनुष्य को होता है, लेकिन उसके जीवन चक्र में मादा एनाफिलिस की भी भूमिका होती है। तो मादा एनाफिलिस उसमें इंटरमीडिएट होस्ट है, मध्यस्थ अवस्था में है, है ना। वैसे ही इनमें भी होता है, इसमें सुअर है, इसमें घोंघा है, ठीक है। तो इस तरह से, और इसके और एग्जाम्पल में प्लेनेरिया है ना, वो भी आता है। तो इस तरह से ये प्लेटी हेलमिंथ खत्म हो जाता है। तो ठीक है दोस्तों, हम लोग अगले क्लास में बाकी इसके और भी जो आ, ये हैं सब संघ वगैरह हैं, इनको हम पढ़ेंगे, ठीक है। जिसमें एस्केलमिन्थीस है, जिसमें ये एस्केरिस इसका मेंबर है, ठीक है। और उसके बाद ये एनेलिडा है, आर्थ्रोपोडा है, इन सबको हम अगले क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले क्लास में, है ना। Thank you, bye, good day.